हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IRDA द्वारा लिए गए कुछ important decision in health insurance sector. आगे बढ़ने से पहले IRDA के बारे में कुछ जान लेते हैं। ये एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो इंडिया में इंश्योरेंस सेक्टर के सुपरविजन और डेवलपमेंट के लिए काम करती है। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है और इस संस्था को 1999 में बनाया गया था। आप भी सोच रहे होंगे IRDA ने ऐसा कौन सा डिसीजन ले लिया है जो इस फील्ड में तहलका मचा देगा, पर सच में दोस्तों यकीन मानिए इस एक डिसीजन से करोड़ों लोगों को लाभ मिलेगा। रिसेंटली IRDA ने अपने एक इम्पॉर्टेंट डिसीजन में कहा है कि अब हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी को लेने के लिए कोई सीमा नहीं होगी। पहले हेल्थ इंश्योरेंस एक सर्टेन एज लिमिट के बाद ही मिल पाता था। पहले की एज 65 थी, लेकिन अब IRDA ने कह दिया है कि अब इसकी कोई एज लिमिट नहीं है। IRDA के इस निर्णय से कई लोग बहुत खुश हैं। अब आप 60 में, 70 में, 75 में, कितने के साल के भी हों, आप आसानी से स्वास्थ्य बीमा, हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं। हम ऐसे कई लोग ऐसे हैं जिनके माता-पिता की उम्र 60 से अधिक होगी और वो अपने माता-पिता या अपने सास ससुर के लिए स्वास्थ्य बीमा लेना चाहते थे, पर पहले उम्र की सीमा के कारण वो बीमा नहीं ले पाते थे। पर इस फैसले के बाद आप अपने बुजुर्गों के लिए स्वास्थ्य बीमा आसानी से ले सकते हैं। हाँ, उम्र के हिसाब से प्रीमियम में अंतर आता है। आपकी उम्र जितनी ज़्यादा होगी आपको उतना ही ज़्यादा प्रीमियम देना पड़ेगा। मैं यहाँ आपको बता दूं कि प्रीमियम वह पैसा है जो आप हर साल स्वास्थ्य बीमा कंपनी को देते हैं, जिसके बदले बीमा कंपनी एक फिक्स्ड अमाउंट का स्वास्थ्य बीमा आपको प्रोवाइड कराती है। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। एक XYZ नाम की एक हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी है जिससे आपने 10 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस लिया है, तो आपको हर साल लगभग 8 से बीस हज़ार रुपये तक का प्रीमियम जमा करना होगा कंपनी को। बदले में बीमा कंपनी भविष्य में होने वाली बीमारियों का पूरा खर्चा यानी 10 लाख रुपए तक का खर्चा आपका उठाएगी। स्वास्थ्य बीमा कैसे कार्य करता है, अगर आपको ये जानना है तो डिटेल में समझने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है अपनी वीडियो का, आप वहां जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि केवल 65 वर्ष तक की उम्र के व्यक्ति ही नया स्वास्थ्य बीमा ले सकते थे, पर 1 अप्रैल 2024 के लागू किए गए नए नियमों के अनुसार कोई भी उम्र की परवाह किए बिना एक नया स्वास्थ्य बीमा खरीद सकता है। इसी के साथ साथ IRDAI ने एक सीनियर सिटीजन की बीमा संबंधित शिकायतों एवं क्लेम के लिए एक अलग से चैनल बनाया है। इसके अलावा IRDA ने यह भी कहा है कि अब कोई भी बीमा कंपनी हृदय रोगी, कैंसर या एड्स बीमारी से ग्रसित व्यक्तियों को बीमा देने से मना नहीं करेगी। हेल्थ इंश्योरेंस के रिसेंटली जो संशोधन हुए हैं वो इस प्रकार है। लाइफ इंश्योरेंस कंपनी 5-5 साल तक का एक्सटेंडेड पॉलिसी ला सकती है, जिसमें एक जैसा प्रीमियम 5 साल तक देना होता है, जबकि सिर्फ हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी अधिकतम 3 साल की एक्सटेंडेड हेल्थ प्लान दे सकती थी। यहाँ बात उन बीमा कंपनी की हो रही है जो सिर्फ हेल्थ इंश्योरेंस सेक्टर में काम करती है, लाइफ और जनरल इंश्योरेंस में काम नहीं करती है, उनके लिए 3 साल का ऑप्शन है।
IRDA ने वेटिंग पीरियड अब 48 मंथ से घटाकर 36 मंथ कर दिया गया है। मतलब 36 महीने यानी तीन साल के बाद आप किसी भी बीमारी के लिए बीमाकर्ता का दावा खारिज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा नए नियमों के अनुसार कंपनसेशन वाली हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी को अब रोक दिया गया है। अब ऐसी पॉलिसी को लाया गया है जिसमें कवर की गई बीमारी के होने पर फिक्स अमाउंट मिलता हो। लाइफ इंश्योरेंस कंपनी को हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के साथ यूलिप प्लान को मिक्स करने की स्वतंत्रता दी गई है। हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में प्रीमियम आप एक साथ न देकर किश्तों में भी दे सकते हैं। ट्रैवल इंश्योरेंस पॉलिसी केवल स्वस्थ और सामान्य लोग ही ले सकते हैं। आयु उपचार कवरेज की कोई सीमा नहीं है। आप आयुर्वेदिक, योग, प्राकृतिक चिकित्सक, यूनानी चिकित्सा, होम्योपैथिक, इन सब के अकॉर्डिंग उपचार कराने पर बिना किसी सीमा के बीमा राशि का कवरेज पा सकते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Please like, share, subscribe and press the bell icon.